नमस्तार दोस्तों मैं हूँ ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करते हूँ मेरे चैनल ममता जुए में कैसे हैं आप सब तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जैम आता दी हमेशा की तर चरूर लिखे तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे चूड़ी से सम्मंदित कुछ मुहत पूर बाते जो सभी सुहागी निस्त्रियों को मालूम होनी चाहिए और अधिकतोर लोगों को मालूम भी होगा फिर भी मैं आपके साथ थोड़ा सा सेयर करूँगी तो इसके लिए मैं आपके साथ आठ टिप्स नियम बताऊंगी और पुरानी चूड़ियों का हमें क्या करनी चाहिए इसी के उपर आज का आमारा वीडियो है तो इससे पहले दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा बैल आइकन को प्रेस कर दिजेगा जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे तो चलिए सुरू करते हैं कि वो आठ नियम टिप्स क्या है तो सबसे पहली बात है कि देखिए सभी सुहागिन इस्त्रियों को चूडिया पहनना तो अनिवार ही है पहननी भी चाहिए ऐसा निये कि हर मेकप करे और चूडि में कंजूसी कर दे और ब्रत्योहार में तो कभी भी हमें चूडि बहुत ही अधिक पहननी चाहिए डेली अगर नहीं पहनते हैं तो ब्रत्यवार में जरूर पहनिए तो सबसे पहला नियम हमारा है कि हमें कभी भी सोने और चांदी की चूडि कभी भी हमें सिंगल नहीं पहननी चाहिए क्यों मत पहनिये कि देखिए सिंगल पहनने से होता क्या है कि सोना और चांदी साउथ में जैसे सिंगल लोग पहनते हैं एक हाथ में ब्रेसलेटे कंगन वेगरा डाल लेते हैं गोल्ड का और एक हाथ में वाच वेगरा अपना पहन लेते हैं लेकिन हमें नहीं करनी चाहिए हम नौर्थ इंडिया लोग अमारे तरफ काघक की चूडिया हमेंünf हाई हमें पहनी चाहिंए ऐसा नहीं है कि हम सील्वर की पहन् jaar नहीं चाहिए और की गोल्ट जो बिनलमने गोल्ड की चूड़ी भी अकेले उसके साथ आप कांच की चूड़ियां जरूर डाल लिजी तब आप गोल्ड का कंगन वेगरा आप पहनिए ऐसे बिना कांच की चूड़ियों का गोल्ड का ब्रेसलेट कंगन वेगरा आप मत पहनिए ये सुभ नहीं माना जाता है तो ये हो ग यह क्योंकि जानते हैं न दो अतार जब गरम हो जाएंगे तो ब्लास्ट हो जाएगा वही हाल है मैं एक वीडियो में अपने एकजामपल भी दी थी तो उसी प्रकार से माईके और ससुराल को बराबर नहीं रखना चाहिए एक को उचया और एक को नीचया एक को जादा और एक को कम इस प्रकार से चूडियों में भी नियम है कि एक में जैसे 12 इसमें 12 इसमें नहीं पहनने एक में 12 और एक में 13 चूडि हमें पहननी है माईके और ससुराल को बराबर नहीं रखा जाता चूडियों में यह थोड़ा सा नियम बना हुआ है तो आपको ध्यान रखनी चाहि कि हमें कभी भी crack चुडी नहीं पहननी जाए चिटकी हुई जो चूडी बोलते हैं कभी भी क्रैक चूडी आप मत पहनिये शुभ नहीं माना जाता। और साथ में एक और बात का ध्यान रखिए की कुमारी लड़कियां पहन सकती हैं काला और सफेद चूडी लेकिन जितनी भी सूहागी निस्त्रियां हैं कितना भी फैसन कर लीजें, कितना भी आधुनी की यूप के बन जाए हैं, modern हो जाए हैं लेकिन काला और सफेद चूडी हमें परहेज करनी चाहिए नहीं पहनी चाहिए जो कि हर सुहागी लेडिस के लिए सुभ नहीं होता ये दो रंग जल्दी से नहीं पहननी चाहिए कुवारी लड़कियों के लिए थोड़ा बहुत चल जाएगा लेकिन सुहागी निस्त्रियों के लिए बिलकुल ये सुभ नहीं होता है तो आप मत पहनिए तो ये हो गया हमारा तीसरा नियम चौथा नियम क्या है चौथा नियम है कि माली जी हम कुछ अचीसरा चूड़ी वगरा पहने हैं और अपने घर में या किसी तилась तेवार में और कहीं से कुछ असुभ समाचार सुनने को मिल जाता है फैमली है परिवार है कही कुछ ना कुछ सुनाई देही देता है तो अगर आपके घर में वैसा नियम है, हमारे तरप तो नियम है कि वो चूड़ी निकाल कर रख दिया जाता है जल्दी से, अगर आप सुंदर सी कोई चूड़ी पहनी है तो आप उसको निकाल कर रख दीजी, कोई सिंपल सी नौर्मल चूड़ी आप पहन लीजी, अगर आप अब नहीं पहन सकते हैं तो वो चूड़ी क्या हो जाएगा असुद हो जाता है जो 10 दिन और 12 दिन का हो जो घर में नियम कानून जो चलता है उसमें वो चूड़ी असुद हो जाती है फिर उस चूड़ी को अब आगे इस्तमाल नहीं कर सकते हैं उसको फेक दिया जाता है तो इसलिए अगर सुन्दर सी चूड़ी कोई पहने है और ऐसा कुछ समझ आ रहा गया तो अब तुरत उतार कर रख दीजिए कोई सिंपल सी चूड़ी पहन लीजिए तो यह हो गया हमारा चौथा नियम पाच्वा नियम क्या है कि कभी भी हमें अपने हाथ की पहनी हुई चूड या आप कभी किसी को मत दीजिए कभी किसी के साधी बिवा मैरेज अनवर्सरी हो या कुछ और हो उसमें आपको जरूर सुहाग की चीजों की दान करनी चाहिए उसी बहानी जो ही दान कर ले हम सुहाग की चीजों की तो कम से कम चूड़ी का एक डबा बिंदी का एक पत्ता और सिंदूर इतना तो आप किसी को भी दान स्वरूप या किसी रिलेटिव का अगर मैरेज अन्वर्सरी है तो उसमें आप सुहाग की इन चीज़ जो को तो आप जरूर दे सकती हैं तो इस तरीके से आप जरूर दीजिए क्योंकि सुहाग की चीजों का दान करना बहुत चटा नियम है कि कभी भी हमें अपने हाथ को बहुत देर तक खाली नहीं रखनी चाहिए जैसे कि हम चूड़ी वेगरा बड़ा मैचिंग मिलाते हैं और मैचिंग मिलाने में कौन कितना है कौन जादा है ऐसे करने में हमारा हाथ जो है खाली रह जाता है निकाल कर डालने मे उस बीच उस दौरान हमारा हाथ जो है दो तीन सेकेंड के लिए भी खाली नहीं रहना चाहिए सुब नहीं माना जाता या तो आप उहां कोई कलरफुल धागा वेगरा रखिए हाथ में लपेट लीजे या पोलेथीन जो होता है उसमें हाथ डाल कर रखिए लेकिन दो सेके क्या है कि हम देखिए किसी भी प्रकार की चूड़ी पहने हैं वह सोने की हो या वह चूड़ा हो या मेटल की हो मार्केट में बहुत तरीके की चूड़िया जो है आजकल एवेलेबूल है आप किसी प्रकार की चूड़ियां अगर आपको सौक है तो आप पहन सकती हैं कोई बढ़र दीवर्जित नहीं है लेकिन साथ में 2-1-4 कमसे कम काच की चूडियां जरूर डाल लिजिक चूडियां तो सभी हैं। तो काच की चूडियी को ही सूभ माना जाता है बागिहर राज के अलग-अलग निया में कहीं चूड़ा भी पहना कर साविवदी तो आपके घर में जो रिती रिवाज होता है उसको आप जरूर Follow की जिए, लेकिन अगर जिनके घर काज की चूडिया पहनी जाती है, तो वो किसी प्रकार की चूडी पहनती है, उसमे काज की 2,4 चूडिया, जरूर डाल लीजिये, तो ये हो गया हमारा साथवानियम आठवानियम क्या है कि पुरानी चूडियों का क्या करें क्रैक जो चूडियों गई है वो तो चलो तूट गई है तो उनको आप फेक सकती है उसको आप फेक दीजे डस्ट वीन वगरा में डाल दीजे लेकिन अगर आपकी चूड़ी टूटी नहीं है, पुरानी हो गई है, डिसकलर हो गई है, उन चूड़ीों का आप क्या करेंगे, तो उसको हमें तुरत फेकनी नहीं चाहिए, या कबाडी वाले को नहीं देनी चाहिए, अगर आप चाहे तो उसे कोई क्रियेटिव कार्य विक सकते हैं, तो उस तरीके से अगर इस्तवाल करते हैं, रियूज करते हैं, तो आप कर लिजे, अगर उस प्रकार से नहीं करते हैं, तो आप एक धागा लिजी और जितनी आपके पास पुरानी चूड़िया है, सब को उसमें पिरो लीजे, बांद दीजे, और किसी काटून मे बॉक्स में जो गत्ते वाला बॉक्स आते हैं उस गत्ते में बंद करके कहीं सेफ जगह पे रख दीजी क्योंकि इधर उदर फेकेंगे फिर टूटेगा बच्चों को चुबेगा उससे अच्छा कि हम कहीं बांध कर उसको अच्छे से स्टोर कर दीजे क्योंकि सुहाग की ची कर सकती हैं या उसको आप बांध कर स्टोर कर दीजे कहीं भी लटका कर रख दीजे जहां लोग बच्चों के पहुंच से बाहरों नहीं तो बच्चे तोड़ देंगे तो यही तब का था हमारा वीडियो और यह आठ नियम मैं आपके साथ सेयर कर दी आसा करती हूं उमीद क करती हूं कि इससे आप लोग को थोड़ा सा लाब मिलेगा फिर मिलती हूं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार स्वस्त रहे सुरक्षित रहे और हमेशा मुस्कुराते रहे